Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी की प्रिपरेशंस अच्छे से चल रही होंगी। सो, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नंबर सिस्टम का पार्ट टू है हमारा मैथ के series for the TET exam. So देखिए, प्रीवियस वीडियो में हमने जो बेसिक कंसेप्ट्स थे, ठीक है, नंबर्स के, नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं, होल नंबर्स क्या हैं, रियल रैशनल नंबर्स, ये कंप्लीट हम जो बेसिक चीज़ें हैं ना वो डिस्कस कर चुके हैं नंबर सिस्टम के रिलेटेड। आज हम कुछ और important terms plus formula start कर रहे हैं इस वीडियो में, साथ ही में हम इसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी साथ ही के साथ देखेंगे, ठीक है, आपको थोड़ा क्लैरिफाई हो जाएगा ये चीज़। So before I start with the session friends, मैं आपको बता दूं हमारी सीडीपी की क्लासेस वो भी रेगुलर लग रही हैं। तो काफ़ी बच्चों के मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम हम सीडीपी अब रोक रहे हैं या फिर उसके रिलेटेड क्या इशू है। तो देखिए, एक दिन आपकी सीडीपी की क्लास होएगी तो नेक्स्ट डे आपकी मैथमेटिक्स की क्लास होगी, फिर आपकी सीडीपी, ठीक है, ऑल्टरनेट डेज ये सीरीज़ आपकी जो है ये प्रॉपर चलेगी, ठीक है। ऑल्टरनेट डेज पे हम एक दिन मैथमेटिक्स करेंगे, एक दिन सीडीपी, दोनों पैरेलली चलेंगी, कोई भी चीज़ हम रोकने वाले नहीं है क्योंकि हम साथ के साथ सब कंसेप्ट अच्छे से देखेंगे, साथ ही में प्रैक्टिस क्वेश्चंस। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में क्लिक कर दे बेल आइकन पर to get notifications of my latest uploads. So देखिए, नंबर सिस्टम का पार्ट टू है हमारा और सबसे पहली टर्म है सक्सेसर। अब कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो क्वेश्चन में आते हैं, अगर हमें उनका मीनिंग ही नहीं पता तो हम क्वेश्चन को किस तरह से अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। मैं एग्जाम्पल लेकर ही आपको सारी चीज़ें आज ये एक्सप्लेन करने वाली हूँ। सक्सेसर क्या है आपको डायरेक्ट पूछा जा सकता है, मैं छोटा नंबर लेके एक बार ही बता रही हूँ। What is the successor of 99? क्या होगा आंसर, मुझे कमेंट करके साथ साथ बताते जाइए। Successor of 99, successor means जो भी नंबर आपसे पूछा है उसमें आपने प्लस वन करके आंसर करना है। तो किसी भी नंबर का सक्सेसर क्या होगा, ठीक है, इसका आंसर तो क्या आ गया हंड्रेड। सक्सेसर किसी भी नंबर का क्या होगा, वो नंबर क्या है उसमें आप एक जोड़ देंगे तो ये आपका क्या आ गया सक्सेसर। सक्सेस मीन्स आगे बढ़ना, मीन्स एक कदम आगे बढ़ना, ठीक है। जो भी नंबर है उसमें प्लस वन कर दीजिए, आपका सक्सेसर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। तो उसके बाद है predecessor. Predecessor, successor means plus one, predecessor होता है माइनस वन। ये किस तरह से पूछा जाता है, for example what is the predecessor of thousand, यानी कि हमने थाउजेंड में से माइनस वन करना है, that is triple nine. Clear हो गई ये चीज, समझ में आ गया, ठीक है। इसका फॉर्मूला का हुआ एन माइनस वन। देखिए जिनको तो ये चीज़ें पता है, ठीक है, अदरवाइज बच्चों आप लोग जो मैंने पेज की बात की थी जहाँ पे आपने फॉर्मूलाज अपने स्टार्ट करने, तो वो फॉर्मूलाज आपके स्टार्ट हो चुके हैं, ये आप अलग अपने नोट डाउन करते जाइए। अदरवाइज कुछ भी ऐसा नोट डाउन करने का नहीं है मैथमेटिक्स में, आप बस इसको ध्यान से कंसंट्रेशन के साथ समझें और फॉर्मूला साथ में बस नोट करते जाइए, ठीक है। जो चीज़ और नोट करने वाली होगी वो मैं आपको साथ के साथ बता दूंगी, साथ में जो क्वेश्चंस हम करते हैं वो आप भी मेरे साथ सॉल्व करने की कोशिश करें और देखिए आपका आंसर क्या आता है।
उसके बाद होता है कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स। अब कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होते हैं जो नंबर साथ साथ होते हैं, ठीक है। अगर हम नॉर्मली बोलें कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स लाइक वन टू थ्री, जो भी नेचुरल नंबर्स हैं ये सारे क्या हैं, कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स। अब बात आती है, इसमें पूछ सकते हैं आपसे कि कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स या फिर कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स, ये दो कंसेप्ट आते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स तो वो कौन से हैं, लाइक टू फोर सिक्स या फिर सिक्सटीन एटीन ट्वेंटी, ये क्या है कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर, यानी कि अगर टू के बाद कोई इवन नंबर है वो यहीं पे लिखा हुआ है, कोई मिस नहीं है इनके बीच में, लगातार जो नंबर चलते हैं। उसी तरह से अगर हम कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स की बात करें तो वो क्या है, लाइक सेवनटीन नाइनटीन ट्वेंटी वन, ये क्या है कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स। क्लियर हो गई ये चीज़, ठीक है। कॉन्जिक्यूटिव मीन्स बिल्कुल साथ साथ में, अगर इवन बोल दिया तो इवन नंबर्स जो साथ साथ में है, ऑड बोल दिया तो ऑड नंबर्स जो साथ साथ में है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका एलसीएम एंड एचसीएफ। बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ और इसमें से हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आपको आता ही आता है। देखिए एलसीएम क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। वैसे इसको डायरेक्ट नहीं आता कि एलसीएम बताइए एचसीएम बताइए, इसका ये फॉर्मूला होता है। आपने एलसीएम या एचसीएफ किसी भी दो नंबर्स का फाइंड आउट करना है, ठीक है, दो नंबर्स का फाइंड आउट करना है तो वो नंबर्स क्या है, सपोज एन वन एन टू, तो फॉर्मूला क्या है, अगर हम एलसीएम और एचसीएफ को मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास इक्वल किसके होगा, product of the two numbers, ठीक है। Product of LCM and HCF is equal to product of the two numbers. ये चीज़ क्लियर हुई। अब हम इसके रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो देखते हैं। सो, देखिए आप क्वेश्चन अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। If sum of five consecutive numbers is sixty, ठीक है, सिक्सटी दिया हुआ है हमें सम पांच नंबर्स का जो लगातार हैं। हमने क्या माना कि सबसे पहला नंबर क्या है, फर्स्ट नंबर हम एक्स एज्यूम करेंगे। नेक्स्ट नंबर क्या है, एक्स क्या है, एक वेरिएबल है जिसकी वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा, इसमें अगर अगर हम एक जोड़ दें, ऐसे लिख देती हूँ आपको समझ में आ जाएगा। फिर अगर हम दो जोड़ दें, फिर x plus three plus x plus four, कितने नंबर्स हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। इनका सम क्या दिया हुआ है, सिक्सटी दिया हुआ है। अब क्वेश्चन क्या कहता है, फर्स्ट नंबर क्या है, ठीक है, फर्स्ट नंबर यानी कि हमने x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अब देखिए इसमें सिर्फ हमें फर्स्ट नंबर पूछा है, आपको क्वेश्चन में कुछ भी पूछ सकते हैं कि फोर्थ नंबर क्या होगा इस सीरीज का। तो हमें अगर x पता लग गया हम कोई भी नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। अब देखिए x कितनी टाइम्स आ रहा है, five times, five x plus one plus two three plus three six plus four ten, यहाँ पे टेन आ गया, इज इक्वल टू सिक्सटी। अब हमारे पास ये इक्वेशन आ गई। यहाँ से हम क्या करेंगे, five x is equal to sixty के साथ टेन उधर माइनस हो जाएगा, ये क्या रह गया हमारे पास, फाइव ज़ीरो फिफ्टी। अब five x is equal to fifty हमारे पास इक्वेशन आ गई, तो x की वैल्यू क्या होगी, फिफ्टी। हम क्या करेंगे, इधर मल्टीप्लाई है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड। तो हमारा फर्स्ट नंबर यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई, टेन। तो ये सीरीज कहाँ से स्टार्ट होती है, टेन से, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, ये पांच कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं। अब इस क्वेश्चन में आपको फर्स्ट नंबर पूछा गया तो हमारी ऑप्शन बी क्या है, करेक्ट आंसर। अदरवाइज इस तरह के क्वेश्चन में आपको कोई भी नंबर पूछ सकते हैं कि थर्ड नंबर कौन सा है या फोर्थ नंबर कौन सा है एंड सो ऑन। ये चीज़ क्लियर हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The LCM of two numbers is twenty five times their HCF. अब एलसीएम क्या है, ट्वेंटी फाइव टाइम्स एचसीएफ, ठीक है, स्टेटमेंट को वन बाय वन लिखते जाएंगे। Then the sum of LCM and HCF is one zero four zero. LCM plus HCF कितना है, वन ज़ीरो फोर ज़ीरो। हमें और क्या दिया हुआ है, if one number is three twenty, हमें एक नंबर थ्री ट्वेंटी दिया हुआ है, हमने फाइंड आउट क्या करना है, सेकंड नंबर यानी कि एन वन दिया हुआ है, एन टू हमने फाइंड आउट करना है। ये सिचुएशन है हमारे पास, ठीक है। अब एलसीएम क्या है, ट्वेंटी फाइव टाइम्स एचसीएफ, तो एलसीएम यहाँ पर एलसीएम को मैं ये चीज़ लिख दूँ, twenty five HCF plus HCF is equal to one zero four zero. तो ये क्या हो गया, twenty six HCF is equal to one zero four zero and HCF क्या आ जाएगा, one zero four zero upon twenty six. इसको सॉल्व कीजिए, क्या आएगा आंसर, ये आ गया हमारे पास सॉल्व करके फोर्टी आ गया एचसीएफ, ठीक है। तो एचसीएफ फोर्टी आ चुका है, एचसीएफ कितना आ गया फोर्टी, तो एलसीएम क्या होगा, ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर्टी, ये कितना हो जाएगा थाउजेंड। अब देखिए हमारा फॉर्मूला क्या था, HCF multiply LCM is equal to number one multiply number two. अब हमने नंबर टू निकालना है तो हम लिख देंगे N two multiply by three twenty is equal to forty into, तो नंबर टू कितना आ गया, डिवाइड बाय थ्री ट्वेंटी। इसको सॉल्व करेंगे हम तो आंसर हमारे पास आएगा वन ट्वेंटी फाइव। आंसर वन ट्वेंटी फाइव आ गया। सो ऑप्शन बी वन ट्वेंटी फाइव हमारे पास क्या है, करेक्ट आंसर। देखिए इस सेशन के एंड में आपको मैं कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी दूंगी जो आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे इन्हीं चीज़ों के रिलेटेड, एक दो क्वेश्चंस, ठीक है। आपको पता लग जाएगा कि आप खुद से करते हैं तो कहीं पे आपको प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है एंड सो ऑन। ये चीज़ समझ में आई तो वीडियो के थम्ब अप ज़रूर दिखाइए, लाइक एंड शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फ्रेंड्स, अगर आपको ये हेल्पफुल लग रही है तो।
सो now next हम देखते हैं हमारा formula for calculating sum of, basically ये नेचुरल नंबर्स हैं सारे, ठीक है। सम ऑफ नंबर्स लिखा है, ये सभी नेचुरल नंबर्स हैं। तो सबसे पहले है sum of n natural numbers, यानी कि one plus two plus three. Suppose हमने देखने हैं ट्वेंटी नंबर्स, ठीक है, ट्वेंटी तक देखना है, तो फॉर्मूला क्या है, twenty twenty plus one upon two, ये होगा इसका सम। क्या आ गया इसका answer, twenty into twenty one upon two, four twenty divided by two, कितना आ गया टू हंड्रेड टेन, ये आ गया इसका आंसर, ठीक है। बिल्कुल ईजी है कैलकुलेट करना, आपने बस ये कैलकुलेशन थोड़ी ध्यान से करनी है, स्पीडली ज़रूर करनी है लेकिन थोड़ा ध्यान से करनी है, ठीक है। तो टू हंड्रेड टेन हमारा इसका आंसर आ गया। इस तरह से आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसे आ सकता है। Next is sum of first n odd numbers. अब देखिए ये जो सीरीज है, ठीक है, ये सारी सीरीज क्या है, कॉन्टिन्यूस है, कोई ऑड या इवन नहीं है, लगातार सभी नंबर्स हैं, कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स है नेचुरल नंबर्स की, ठीक है। अगर आपसे ऑड या इवन का भी पूछा जाता है तो उसका फॉर्मूला क्या है, वन प्लस थ्री प्लस फाइव। अब ये देखिए अगर हम थ्री की बात करें, थ्री कौन सी प्लेस पर है, सेकंड, तो टू इंटू सेकंड प्लेस है ना, तो यहाँ पे टू माइनस वन, तो ये क्या आ गया हमारे पास थ्री। तो ये क्या है, एन, कितनी प्लेस पर वो नंबर है, इसी से ये फॉर्मूला बना है टू एन माइनस वन का, ठीक है। अगर फाइव का देखें, ये थर्ड प्लेस पर है, थर्ड नंबर है यहाँ पर, ठीक है, two into three minus one कितना आ गया है हमारे पास फाइव। तो ये थ्री क्या है, एन, कितने नंबर्स, कितने ऑड नंबर्स का हम सम फाइंड आउट करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम टेन नंबर्स का, फर्स्ट टेन ऑड नंबर्स का सम फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो one plus three plus five plus कितने, टू इंटू टेन माइनस वन, कितना आ जाएगा ये यहाँ पर नंबर नाइनटीन। तो ये कितना आ गया टेन का स्क्वायर, यानी कि अगर हम फर्स्ट टेन ऑड नंबर्स का स्क्वायर सम फाइंड आउट करना चाहते हैं तो वो आंसर कितना आएगा हंड्रेड। इसी तरह से हमारे पास इवन नंबर्स की सीरीज है, इवन नंबर्स कितने हैं, ठीक है, उसका अगर हम सम फाइंड आउट करना चाहते हैं, for example nine, first nine even numbers का हम सम फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो उसका फॉर्मूला क्या है, सिंपली टू मल्टीप्लाई बाय कितने नंबर्स का आप फाइंड आउट करना चाहते हैं सम, तो वो कितना आ गया आपके पास एटीन। बस देखिए आपको ये फॉर्मूलाज आने चाहिए, कैलकुलेशन पार्ट में कुछ भी नहीं है, है ना, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, ये वाला ये वाला, बस आप नोट करते जाइए अपने अलग एक स्पेशल पेज पर फॉर्मूलाज को साथ में। अब नेक्स्ट है sum of squares of first n natural numbers. First n natural numbers का अगर हम स्क्वायर कर दें फिर उनको ऐड करें तो उसका फॉर्मूला क्या है ये, तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे चेक कीजिए डायरेक्ट ये पेपर पीटेट के पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है, sum of squares of first n natural numbers, उन्होंने डायरेक्ट इस चीज़ का फॉर्मूला पूछा हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्मूला पता है तो विद इन सेकेंड, एक सेकेंड लगेगा सिर्फ आपने उसको जो अपनी ऑप्शन को सर्कल करना है ना ओ एम आर शीट में, उतना ही टाइम लगने वाला है, उसके अलावा एक भी सेकेंड एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। Next is sum of cubes of first n natural numbers. उसी तरह से देखिए अगर हम सभी नेचुरल नंबर्स का क्यूब कर दें फिर उनको जोड़ें तो उसका फॉर्मूला क्या है, n into n plus one, ठीक है, ब्रैकेट में डिवाइडेड बाय टू, इसका होल स्क्वायर। तो ये चीज़ें आप थोड़े से क्वेश्चंस जब प्रैक्टिस करेंगे ना, इसमें आपकी स्पीड बन जाएगी, बाकी इसमें कुछ भी नहीं है। अब हम जो क्वेश्चंस हैं कुछ क्वेश्चंस और देखते हैं इसके रिलेटेड। सो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, the sum of squares of first ten natural numbers. तो फॉर्मूला कौन सा लगेगा, देखिए डी वाला, फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर्स यानी कि एन की वैल्यू हमें क्या दी है, n is equal to ten, तो वैल्यू पुट कर दीजिए ten, ten plus one, ten plus sorry two into ten plus one, ठीक है, डिवाइडेड बाय सिक्स। इसको सॉल्व कर लें, ten into eleven multiply by twenty one divided by six, तो इसको आप सॉल्व करेंगे आपका आंसर आएगा three eighty five, that is option A क्या है हमारी यहाँ पर करेक्ट आंसर। अब देखिए इन द प्रीवियस वीडियो हमने डिस्कस किया था about face value and local value, place value, ठीक है, याद है आप लोगों को या नहीं याद है? तो उसके रिलेटेड एक क्वेश्चन है, difference of face value and place value of eight. एक नंबर हमें दिया है four eight zero three, you can see the question here, four eight zero three दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एट नंबर की प्लेस वैल्यू क्या है, प्लेस वैल्यू क्या है एट की, जगह देखिए उसकी कहाँ पर बैठा है वो, यहाँ पर बैठा है, ठीक है। और इसकी फेस वैल्यू क्या है, एट, क्या लिखा हुआ है इसके चेहरे पर, एट लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब इन्होंने क्या बोला कि इन दोनों में डिफरेंस फाइंड आउट कीजिए, इजी है या नहीं है, eight hundred minus eight, seven ninety two, बिल्कुल इजी, ऑप्शन डी हमारा आंसर है। तो देखिए यहाँ पर फोकस किस चीज़ पर है कि बच्चों को प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू का फंडा पता है या नहीं पता है। ये चीज़ हमें अच्छे से पता है कि फेस मीन्स बस शक्ल देख लो बंदे की, क्या उसके चेहरे पर लिखा हुआ है वो उसका नंबर है। प्लेस किस जगह पर वो बैठा है, पूरी जगह पूरा आपको विजिट करना पड़ेगा उसकी जगह तक पहुंचने के लिए, तो वहां पर हमने जीरोस लगानी है। So this is the simple question here. एक क्वेश्चन और है, देखिए, reciprocal of which number is zero, यानी कि x की क्या वैल्यू पुट कर दे कि अगर हम इसको रेसिप्रोकल कर दे तो इसका आंसर जीरो आएगा। तो आपको मैं बता दूं कि अगर हम किसी भी नंबर को इन्फिनिटी से डिवाइड करते हैं, ठीक है, तो उसका आंसर क्या आ जाता है हमारे पास, जीरो।
रेसिप्रोकल किसी का, किसी नंबर, सॉरी ये नंबर था x हमारे पास, अगर ये कहते हैं x का हम रेसिप्रोकल कर दें यानी कि इन्वर्स कर दें तो उसका आंसर क्या आएगा, जीरो। इन्फिनिटी मतलब जो चीज़ हम काउंट ही नहीं कर सकते, बिगेस्ट टर्म, ठीक है, बिल्कुल दूर, कितना दूर आप सोच भी नहीं सकते उतनी चीज़, ठीक है, तो उसका अगर हम बिल्कुल उल्टा देखें तो ज़ीरो, जिसको आप आ, इसको भी इन केस आप मेजर नहीं कर सकते, लेकिन this is the smallest number, ठीक है। एक्चुअल इसमें कोई नंबर भी नहीं है, नंबर स्मॉलेस्ट क्या होता है बेसिकली नेचुरल नंबर वन, लेकिन इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल ज़ीरो होता है और ज़ीरो का रेसिप्रोकल क्या होता है, इन्फिनिटी। ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो ये पीटेट के पेपर में देखिए 2016 के पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है, बिल्कुल ईजी है, सिर्फ आपको ये कंसेप्ट पता होना चाहिए। क्लियर हो गई ये चीज़, समझ में आया ये सब कुछ? सो देखिए इसके रिलेटेड जो है आप अपना होमवर्क भी ले सकते हैं। सो, देखिए ये हैं आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस, ये आप प्रैक्टिस कीजिए और कमेंट में मुझे इसके आंसर्स बताइए। और in the next session of mathematics series हम पहले इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, फिर अपना काम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। सो फ्रेंड्स आई होप ये सेशन आपको हेल्पफुल रहा होगा। सो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और सीडीपी की क्लासेस आपको ऑल्टरनेट डेज पर देखने को मिलेंगी, तो वो सेशंस भी आप डेफिनेटली अटेंड कीजिए। So friends see you in the next video, till then keep watching.